दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MGV study point YouTube channel में। तो दोस्तों आज की हमारी मिक्स क्वेश्चन सीरीज नंबर है 37 और ये 37 नंबर सीरीज है मैथ की, जिसमें MCQ type total 10 question है। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, लाइक शेयर भी करें। अभी तक अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड करते रहिए। तो चलिए बात कर लेते हैं, ये NTPC, DMRC, JMRC, REET, HSSC, patwari, police exam based question है। तो ज़रूर इस वीडियो को लास्ट तक देखें, लाइक शेयर भी करें और अभी तक अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड करते रहिए। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के हमारे इन टेन क्वेश्चन की। क्वेश्चन फर्स्ट आपके सामने है, तो चलते हैं बात करते हैं आज के हमारे क्वेश्चन फर्स्ट की। क्वेश्चन फर्स्ट में 2153 की पावर एक सौ सतासठ में इकाई का अंक क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे आपको दिया गया है 2153 और यहाँ पर इसकी पावर एक सौ सतासठ दी गई है। तो इस प्रकार के प्रश्न में ध्यान रखिए कि हमें इसको पूरी तरह तो हल नहीं कर सकते क्योंकि इसकी प्रक्रिया बहुत लंबी होती है और इसलिए दी गई घात को हमेशा चार से भाग देते हैं। पहले तो दी गई घात को हम चार से भाग देते हैं और जितना शेष बचे उस संख्या के इकाई अंक के ऊपर लगा करके इसको हल करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास घात दी गई है एक सौ सतासठ और इसमें जब हम चार का भाग देते हैं तो हमारे पास शेष आता है तीन। इसमें हमारे पास ये शेष आता है तीन, क्योंकि ये संख्या इस प्रकार से बनती है चार इंटू इकतालीस और प्लस में तीन, यानी जब इकतालीस को चार से गुणा किया जाता है और प्लस तीन किया जाता है तो एक सौ सतासठ प्राप्त होता है। तो यहाँ पे हमारे पास शेष फल बचता है तीन। अब इस तीन को हम क्या करेंगे, इकाई अंक जो कि दो हज़ार एक सौ तिरपन में इकाई अंक हमारे पास है तीन, और इस तीन के ऊपर तीन की घात लगाएंगे और इसको हल करेंगे तो ये हमारे पास है सत्ताईस, और सत्ताईस में इकाई का अंक प्राप्त होता है सात, जो कि हमारा आंसर है। देखिए दोबारा देखिए इसको बात कर लेते हैं हम कि जब इस प्रकार से बड़ी संख्या हमें दी जाती है तो हम क्या करते हैं, उसे सबसे पहले तो दी गई घात में चार का भाग देते हैं और यहाँ पे एक सौ सतासठ में जब हम चार का भाग देते हैं तो तीन हमारे पास से शेष बचता है और तीन शेष बचता है तो इस प्रकार से ये संख्या हमारे पास हो सकती है।
कि चार इंटू इकतालीस और प्लस में तीन। अब हमें क्या करना है, सिर्फ जो शेषफल होता है ना उसको इकाई के अंक पे लिखना होता है। अब यहाँ इकाई का अंक हमारे पास तीन है और शेष हमारे पास तो तीन है, तो तीन की घात बनती है तीन, और इसको जब हम सोल्व करते हैं तो ये बनता है सत्ताईस, और सत्ताईस में हम इकाई का अंक पूछा है तो इकाई का अंक हमारा सात, और यही हमारा आंसर है। और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब। सात। और चलते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेकंड। क्वेश्चन क्वेश्चन सेकंड, निम्न को किस संख्या से भाग दिया जाए ताकि प्राप्त संख्या पूर्ण घन बन जाए। तो देखिए आपके पास जो संख्या है ये संख्या 432 और बटे में 625 है। इन संख्याओं में से किस संख्या का भाग दिया जाए ताकि ये संख्या पूर्ण घन बन जाए। तो देखिए घन बनने के लिए संख्या हमारी होनी चाहिए और इस पे क्यूब होना चाहिए, तो x की क्यूब। इस प्रकार से ये संख्या घन बनाने के लिए हमें क्या करना है, संख्या के जोड़े करने हैं। तो 432 और इसके बटे में 625 है। इनका पहले तो अभाज्य गुणनखंड करेंगे, तो 432 के जो गुणनखंड बनते हैं तीन इंटू तीन, फिर इसके बनते हैं दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो और इंटू तीन। ये तो बनते हैं 432 के तीन इंटू तीन, उसके बाद में दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो और इंटू तीन। अब जो 625 है इसके गुणनखंड करेंगे तो ये बनते हैं पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच। देखिए हमें क्या करना है, पूर्ण घन बनाने के लिए तीन के जोड़े लेने हैं, तो इनका तीन का एक जो पाँच है इनका एक जोड़ा बन गया। इधर हमारे पास एक दो और तीन है तो तीन का एक जोड़ा बन गया। एक दो तीन, ये तीन है, तीन का जोड़ा बन गया, लेकिन ये दो हमारे पास इधर बच गए और ये बच गए पाँच। अब इस संख्या को हम दो बटे पाँच से दो बटे पाँच से अगर विभाजित कर देते हैं, भाग दे देते हैं, तो जो संख्या 432 बटे 625 है ये संख्या पूर्ण घन बन जाती है। दो बटे पाँच से भाग करने पर चार सौ बत्तीस बटे छः सौ पच्चीस है, ये पूर्ण घन बन सकती है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, दी गई संख्या के अभाज्य गुणनखंड करने हैं और गुणनखंड करने के बाद में हमें उन गुणनखंड में तीन तीन के जोड़े बना लेने हैं, जो अंक बचेंगे उससे विभाजित कर देंगे और हमारा आंसर प्राप्त हो जाएगा।
तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, तो बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थ्री। क्वेश्चन थ्री में क्वेश्चन थ्री में दो सौ चौरानवे को किस छोटी से छोटी संख्या से गुणा किया जाए ताकि प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग बन जाए। तो देखिए अभी तो हमें क्या करना था कि उस संख्या को भाग देना था और पूर्ण घन बनाना था। घन बनाने के लिए हमें तीन तीन के जोड़े लेने होते हैं, लेकिन अब हमें वर्ग बनाना है और वर्ग में हमें दो दो जोड़े लेने होते हैं। तो दो दो के जोड़े लेने के लिए तो सबसे पहले हम करेंगे दो सौ चौरानवे के अभाज्य गुणनखंड करेंगे, तो इसके बनते हैं सात इंटू सात इंटू तीन इंटू दो। देखिए सात सात के दोनों का एक जोड़ा बन गया, लेकिन तीन का जोड़ा नहीं बन रहा है, तो हम क्या करेंगे, एक तीन और लेंगे और इस दो का जोड़ा बनाने के लिए भी हम दो एक दो और लेंगे और ये तीन दो छः। तो यहाँ पे हमारे पास आंसर आता है छः कि दो सौ चौरानवे को छः से अगर गुणा कर दिया जाए तो प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग बन जाएगी, क्योंकि पूर्ण वर्ग बनाने के लिए हमारे पास क्या चाहिए, सात सात के दो का एक जोड़ा बन रहा है, तीन का जोड़ा नहीं बन रहा है तो एक हमें तीन और लेना है, दो का जोड़ा बनाने के लिए भी हमें एक दो और लेना है। तो अब तीन दूनी छः, अगर दो सौ चौरानवे को छः से गुना कर दिया जाए तो ये प्राप्त संख्या है वो पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगी। चलते हैं इसी के साथ में नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर। तो चलते हैं बात करते हैं अगले क्वेश्चन की और आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर। क्वेश्चन फोर में पचास से नब्बे के बीच की सभी अभाज्य संख्याओं का योग कितना होगा। तो देखिए आपको संख्या दे रखी है पचास से नब्बे के बीच की और अभाज्य संख्या और उन संख्याओं का योग पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले तो हम देखेंगे कि 50 से लेकर के 90 के बीच की जो अभाज्य संख्या कौन-कौन सी है। तो देखिए पहली संख्या हमारे पास है तिरपन, तिरपन के बाद में है उनसठ, उनसठ के बाद में है इकसठ, इकसठ के बाद में है सतासठ, सतासठ के बाद में है इकहत्तर, इकहत्तर के बाद में है तिहत्तर और तिहत्तर के बाद में है उन्यासी और उन्यासी के बाद में है तिरासी और तिरासी के बाद में है नवासी। ये हमारे पास है पचास से लेकर के नब्बे के बीच की सभी अभाज्य संख्या है। देखिए अभाज्य संख्या वे होती है जिनमें या तो जाता है एक का भाग या जाता है स्वयं का भाग, यानी खुद का भाग जाता है, इनके अलावा किसी भी संख्या का भाग नहीं जाता है।
तो अब हमें करना है इनका योग, तो सभी में बीच में हम प्लस कर देंगे, ये प्लस करेंगे तो इनका टोटल हमारे पास ये यहाँ पे प्लस है और इन सभी को हम जोड़ेंगे तो सभी को जोड़ने से 635 प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पे 50 से 90 के बीच की सभी जो अभाज्य संख्या है वो 635 से है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फाइव। क्वेश्चन फाइव, बारह व्यक्ति एक कुएं को 20 दिन में खोद सकते हैं, तो 15 दिन में इस कुएं को खोदने के लिए कितने व्यक्ति चाहिए? तो देखिए जो बारह जो बारह व्यक्ति है वो 20 दिन में खोद सकते हैं, तो 15 दिन में कुएं को खोदने के लिए कितने व्यक्ति चाहिए? तो यहाँ पे हमारे पास 12 इंटू बीस और बराबर में हमारे पास यानी एक्स व्यक्ति है वो 15 दिन में खोद सकते हैं। इस एक्स को बाहर निकाला तो ये 12 इंटू बीस और इसके बटे में हो गया 15। इससे 15 को काटा पाँच तीय पंद्रह और ये पाँच चौके बीस, इसको काटा ये चार तीय बारह और चार चौके सोलह। तो सोलह आदमी है वो पंद्रह दिन में उस कुएं को खोद सकते हैं कि जो उस कुएं को बीस दिन में खोद सकते हैं। तो चलते हैं बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में प्रथम छह अभाज्य संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो देखिए सबसे पहले तो आपको बताया है कि प्रथम छह अभाज्य संख्या कौन कौन सी है, फिर उनका औसत निकालना है। तो सबसे पहले बात करेंगे प्रथम जो छह अभाज्य संख्या है दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह और तेरह। ये संख्या अभाज्य संख्या वे होती है जिसमें एक स्वयं का या एक का भाग जाता है। तो और इन सभी को हम जोड़ लेंगे क्योंकि हमें औसत ज्ञात करने के लिए इन सभी का योग करना है और इनका योग बनता है इकतालीस। अब हमें औसत ज्ञात करना है तो औसत बराबर कुल संख्या का योग, जो संख्या है उनका योग हो जाएगा और बटे में कुल संख्या हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारे पास कुल संख्या का योग है वो इकतालीस और कुल संख्या है वो छः, और इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो ये 6.8, ये लगभग इसका जो औसत आता है वो 6.8 है प्राप्त होता है। जो छह अभाज्य संख्या दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह तथा तेरह है, इन सभी को जोड़ लिया, जोड़ने से इकतालीस प्राप्त होता है। कुल संख्या हमारे पास छः है तो इकतालीस बटे छः और लगभग छः पॉइंट आठ है जो इसका हमारा औसत प्राप्त होता है। इसी के साथ में चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेवन।
क्वेश्चन सेवन में कोई साधारण ब्याज की दर से निश्चित ब्याज दर से जो धन है, कोई धन पाँच वर्ष में स्वयं का पाँच आठ बटे पाँच हो जाता है, तो ब्याज दर ज्ञात करें। तो आपको क्या करना है, ब्याज की दर ज्ञात करनी है और यहाँ पे, यहाँ पर n बराबर में आठ बटे पाँच, क्योंकि n गुणा हो जाता है और t बराबर में पाँच वर्ष यानी समय दिया आपको, ये पाँच वर्ष हो जाएगा। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमें आठ बटे पाँच गुणा होना और इसके लिए जो आर प्रतिशत यानी दर प्राप्त करनी है तो ये n minus एक गुणा सौ और इस पूरे के बटे में हो जाएगा टाइम और ये प्रतिशत में प्राप्त हो जाएगी दर। देखिए यहाँ पे ये हमारे पास से तीन बटे आठ, ये हमने n को सॉल्व करके रखा है, तो n को सॉल्व किस प्रकार से किया जा सकता है, तो देखिए ये आठ बटे पाँच है और इसके माइनस में एक है तो इसके बटे में हम एक करेंगे, फिर पाँच का एलसीएम करेंगे, इस पाँच को पाँच से भाग दिया तो एक और एक को आठ से किया तो ये आठ माइनस इस पाँच का एक का पाँच में भाग दिया तो पाँच बार और पाँच को किया तो ये हमारे पास आठ माइनस पाँच बटे पाँच है, तो ये तीन बटे पाँच हमारे पास आ गया है और ये तीन बटे पाँच और गुणा करने हैं हमें इसको सौ से और इसके बटे में हमें रखना है टाइम, जो टाइम हमें दिया गया है पाँच। इसको हम काटेंगे, इस पाँच से काटेंगे तो बीस पंजे सौ और इस पाँच से काटेंगे तो चार पंजे बीस और चार को तीन से गुणा करेंगे तो आएगा बारह और ये दर हमेशा प्रतिशत में होती है तो ये दर होगी बारह प्रतिशत, दर बारह प्रतिशत होगी। और यही हमारा आंसर है कि साधारण ब्याज की दर से एक निश्चित धन से कोई धन है वो पाँच वर्ष में स्वयं का आठ बटे पाँच गुणा हो जाता है तो उसकी दर बारह प्रतिशत है। और चलते हैं बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है एट। क्वेश्चन एट जो आपके सामने स्क्रीन पे है और इसमें पूछा जा रहा है एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ग्यारह सौ छिहत्तर सेमी स्क्वायर है और आधार तथा संबंधित ऊंचाई उसका अनुपात तीन अनुपात चार है, तो त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात करो। तो आपको क्या करना है, त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात करनी है और आधार और उसकी ऊंचाई तीन अनुपात चार दे रखा है। सबसे पहले तो यहाँ पर माना त्रिभुज की ऊंचाई, त्रिभुज की ऊंचाई बराबर है चार एक्स, क्योंकि अनुपात में चार दे रखा है, और त्रिभुज का जो आधार है, आधार बराबर में तीन एक्स, तो आधार हमें दे रखा है तीन एक्स, तीन अनुपात में दिया है तो ये तीन एक्स हो गया। और अब हमें क्या करना है, जो त्रिभुज है त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटा दो इंटू आधार गुणा ऊंचाई। देखिए आधार और ऊंचाई जो आपको अनुपात में दे रखी है उसको हमने मान लिया है, तो एक बटा दो इंटू आधार, आधार हमारे पास तीन एक्स हो गया और ऊंचाई चार एक्स हो गई, और बराबर इन सभी को गुणा किया जाए तो ये ग्यारह सौ छिहत्तर बनता है। ये ग्यारह सौ छिहत्तर बनता है। अब हम इसको गुणा करेंगे तो ये चार तीय बारह एक्स, तो इसमें एक्स की स्क्वायर को बाहर निकाल लिया तो ये हमारे पास ग्यारह सौ छिहत्तर इंटू दो और इसके बटे में हो गया बारह, इसके बटे में बारह हो गया। और इनको जब हम सोल्व करेंगे तो इसको काटेंगे तो ये हमारे पास आता है अठानवे, और अठानवे को दो से गुणा करते हैं तो ये हमारे पास x की स्क्वायर बराबर एक सौ छियानवे है। इधर हम x ये अंडरूट हटेगा तो एक सौ छियानवे का अंडरूट बन जाएगा और ये जो आएगा तो x का मान हमारे पास ये हो गया चौदह, क्योंकि चौदह की जो स्क्वायर होती है एक सौ छियानवे होता है और यहाँ पर आप x का मान हमारे पास हो गया चौदह। अब आपसे ये पूछा है कि उसमें जो ऊंचाई ज्ञात करनी है, तो ऊंचाई ज्ञात करने के लिए हमारे पास से ये x आपके पास है चौदह और ऊंचाई आपके पास कितनी थी चार, और चौदह चौके छप्पन। उस त्रिभुज की जो ऊंचाई है वो छप्पन सेमी है। उस त्रिभुज की जो ऊंचाई है वो छप्पन सेमी है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, बात करते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइन। क्वेश्चन नाइन में पच्चीस छात्रों की औसत आयु सत्रह वर्ष है। यदि इसमें अध्यापक की आयु भी जोड़ दी जाती है तो औसत में एक वर्ष की वृद्धि हो जाती है। तो देखिए हमारे पास से छात्र है पच्चीस और उनका औसत है सत्रह। इसी प्रकार से हमारे पास से जब पच्चीस प्लस एक यानी जो कुल छब्बीस हो गया तो औसत हमारे पास हो जाएगा अठारह। औसत हमारे पास अठारह हो जाएगा। तो इसमें हमें क्या करना है कि एक वर्ष की वृद्धि हो जाती है तो हमें क्या करना है कि उसमें अध्यापक की आयु ज्ञात करनी है। इसमें लिखा नहीं गया है तो हमें क्या करना है, अध्यापक की आयु क्या होगी, अध्यापक की आयु क्या होगी या कितने वर्ष की होगी। तो अब हम इसमें से सबसे पहले तो यहाँ पर हमारे पास x बराबर में है पच्चीस और y बराबर में है सत्रह और z बराबर में हमारे पास है अठारह। Z बराबर में अठारह है। हमें क्या करना है, अध्यापक की आयु ज्ञात करनी है। अध्यापक की आयु बराबर, अध्यापक की आयु ज्ञात करने के लिए अठारह प्लस पच्चीस और यहाँ पे हमें अठारह माइनस से सत्रह करना है। तो इनको करेंगे तो ये हमारे पास से अठारह प्लस पच्चीस है और ब्रैकेट को ऑन करेंगे तो अठारह में से सत्रह गया एक, एक को पच्चीस से गुणा किया तो पच्चीस और अठारह जोड़े तो ये बनते हैं तियालीस वर्ष। तो अध्यापक की जो आयु है वो तियालीस वर्ष है। अध्यापक की आयु तियालीस वर्ष है। और चलते हैं, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है टेन। क्वेश्चन टेन इस वीडियो का लास्ट है। और एक व्यक्ति जो पाँच किमी घंटे की गति से चल रहा है, यानी एक व्यक्ति है वो पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रहा है, एक पुल को पंद्रह मिनट में पार कर सकता है, तो पुल की लंबाई मीटर में ज्ञात करे। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आपको इधर मिनट दिया गया है और इधर आपसे पूछा जा रहा है कि उसकी जो चाल है वो किलोमीटर प्रति घंटे में है। तो यहाँ पे व्यक्ति की चाल, व्यक्ति की चाल बराबर में है पाँच के एम एच, पाँच किलोमीटर प्रति घंटे। और अब हमें क्या करना है, तो ये पाँच इंटू पाँच बटे अठारह, देखिए इसको हम मीटर सेकंड में बदलेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा पच्चीस बटे अठारह मीटर सेकंड, क्योंकि चाल हमें जो मीटर सेकंड में ज्ञात करनी है और कुल जो लगा समय, समय बराबर में पंद्रह मिनट, क्योंकि वो पंद्रह मिनट में उस पुल को पार करता है। तो ये हमारे पास से सेकंड हो जाएगी पंद्रह, साठ इंटू पंद्रह बराबर में नौ सौ सेकंड, ये नौ सौ सेकंड होगी, क्योंकि हमारे पास जो चाल है वो किलोमीटर प्रति घंटे में दे रखी है तो हम मीटर सेकंड में बदलेंगे। और जब हमारे पास पंद्रह मिनट है उसको भी हमें सेकंड में बदलेंगे तो नौ सौ सेकंड हो गया। अब हमें क्या करना है, दूरी ज्ञात करनी है। किसकी दूरी? पुल की। और पुल की दूरी ज्ञात करने के लिए यहाँ पे कुल दूरी बराबर में पुल की लंबाई, कुल दूरी बराबर में पुल की लंबाई बराबर में चाल इंटू समय। देखिए पुल की लंबाई हमें ज्ञात करनी है या कुल दूरी ज्ञात करनी है तो वो चाल इंटू समय हो जाएगा। चाल हमारे पास है पच्चीस बटे अठारह मीटर सेकेंड और दूरी हमारे पास है नौ सौ, और इसको कटेंगे तो ये अठारह पाँच नब्बे और ये जीरो पचास हो गया, और पच्चीस को पचास से गुणा करेंगे तो ये बारह सौ पचास मीटर हो गया। उस पुल की लंबाई बारह सौ पचास मीटर है। सबसे पहले हमें व्यक्ति की चाल दे रखी है पाँच किलोमीटर प्रति घंटे और आपका उत्तर मीटर में पूछा है तो हम इसको पहले मीटर सेकंड में बदलेंगे तो पाँच बटे अठारह से गुणा कर देंगे इस पाँच से, और पच्चीस बटे अठारह हमारे पास मीटर सेकंड आ गया।
अब पुल को पार करने में जो समय लगता है वो पंद्रह मिनट लगता है, तो ये साठ इंटू पंद्रह बराबर नौ सौ सेकंड, क्योंकि हमने समय भी सेकंड में बदलना है जब चाल उसकी मीटर सेकंड में है। अब कुल दूरी है वो पुल की लंबाई है, और दूरी ज्ञात करने के लिए चाल इंटू समय, चाल हमारे पास पच्चीस बटे अठारह मीटर सेकंड है गुणा और समय हमारे पास 900 सेकंड है, और इस सभी को सॉल्व किया तो ये 1250 मीटर हमारा आंसर है। तो दोस्तों इसी के साथ में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, लाइक शेयर करते रहिए, नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तब तक के लिए धन्यवाद।